जय माता दी भक्तों, शुभ नवरात्रि भक्तों। नवरात्र के नौ रूपों में माँ कालरात्रि का सप्तमा दिवस है भक्तों। सातवें दिन माँ कालरात्रि का व्रत पूजन किया जाता है भक्तों। माँ माँ कालरात्रि हम लोग को आरोग्य का वरदान देती हैं भक्तों। माँ कालरात्रि का हम लोग को भक्ति करने से सुख से हम लोग को मुक्ति मिलती है भक्तों। माँ का साधना मंत्र है, ओम देवी कालरात्राय नमः, ओम देवी कालरात्राय नमः भक्तों। तो माँ के इस मंत्र से हम लोग को माँ का पूजन करना चाहिए। माँ कालरात्रि के नवरात्रि के सप्तम दिन उपासना से प्रतिकूल ग्रहों द्वारा उत्पन्न की जाने वाली बाधाएँ समाप्त हो जाती हैं भक्तों, और आप अग्नि, जल, जंतु, शत्रु आदि के भय से मुक्त हो जाते हैं। माँ कालरात्रि भक्तों के लिए ब्रह्मांड की सभी सिद्धियों की प्राप्ति के लिए राह खोल देती हैं। माँ का कालरात्रि स्वरूप अति भयावह व उग्र है। माँ कालरात्रि नकारात्मक, तामसी और राजसी प्रवृत्तियों का विनाश करके भक्तों को दानव, दैत्य, राक्षस, भूत, प्रेत आदि से अभय प्रदान करती हैं भक्तों। माँ का यह रूप ज्ञान और वैराग्य प्रदान करता है। घने अंधेरे की तरह एकदम गहरे काले रंग वाली, तीन नेत्रों वाली, सिर के बाल बिखरे रखने वाली और नाक से आग की लपटों के रूप में सांस निकालने वाली कालरात्रि माँ दुर्गा का सातवां विग्रह स्वरूप है भक्तों। इनको तीनों नेत्र ब्रह्मांड के गोले की तरह गोल है। इनके गले में विद्युत जैसी छटा देने वाली सफ़ेद माला सुशोभित होती है। इनके चार हाथ हैं। माँ कालरात्रि भक्तों को शुभ फल ही देती है। इनका वाहन गधा है। ये स्मरण करने वालों को शुभ वर प्रदान करती हैं भक्तों। उनकी रक्षा के लिए हथियार भी रखती हैं। योगी साधकों द्वारा कालरात्रि का स्मरण सहस्त्रार चक्र में ध्यान केंद्रित करके किया जाता है भक्तों। कालरात्रि माँ के चार हाथ में से दो में शस्त्र रहते हैं। एक हाथ अभय मुद्रा में तथा एक वर मुद्रा में रहता है। दाहिनी ओर का ऊपर वाला हाथ हंसिया अथवा चंद्रहास खड्ग धारण करता है, जबकि नीचे वाले हाथ में कांटेदार कटार रहती है। भक्तों, माँ का ऊपरी तन लाल रक्तिमन वस्त्र से तथा नीचे का आधा भाग बाघ के चमड़े से ढका रहता है। भक्तों, नवरात्रि के सातवें दिन माँ को गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके शोक मुक्त रहने का वरदान प्राप्त होता है। हे भक्तों के पास कभी भी दरिद्रता माँ नहीं आने देती हैं। तो हे भक्तों, नवरात्र के सातवें रूप में माँ कालरात्रि का हम लोग को पूजन करना चाहिए। माँ कालरात्रि हम लोग के जीवन से सारे दुखों कष्टों को निकाल देती हैं भक्तों, और हम लोग को शोक मुक्त कर देती हैं भक्तों। तो माँ का साधना मंत्र ओम देवी कात्याय नमः, ओम देवी कालरात्राय नमः है भक्तों। इस मंत्र से हम लोग को माँ का पूजन करना चाहिए। हमें अगर कुछ भी नहीं आता है तो केवल इस मंत्र के द्वारा भी अपने पूजन को हम कर सकते हैं और माँ के आशीर्वाद को प्राप्त कर सकते हैं भक्तों। तो इस दिन माँ कालरात्रि का पूजन अवश्य करें भक्तों।
और माँ का इस दिन पूजन हमें अवश्य करना चाहिए और अपने जीवन से शोक को दूर भगाना चाहिए भक्तों। तो माँ हम लोग को शोक से मुक्त करती हैं इस दिन भक्तों। मिलती है अगले वीडियो में भक्तों। नमस्कार।